सत साहब बंदी छोड़ सतगुरु रामपाल जी महाराज की जय। पूर्ण परमात्मा कबीर परमेश्वर की जय। दोस्तों, स्वागत है आप सभी का SunilRay official में। दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं और क्या बात करने वाले हैं ये तो आप सब कुछ गेस कीजिए और समझ ही गए होंगे कि हम सिर्फ और सिर्फ spiritual knowledge, जिसे आध्यात्मिक ज्ञान कहता है, इसी पर बातचीत चर्चा करते हैं। मेरे भाई एवं बहनों, हमें खुशी हो रही है आज और हमें खुशी से हमारा मन गद गद है, क्योंकि आज के समय में हम देख रहे हैं कि देश विदेश में भी बंदी छोड़ सतगुरु रामपाल जी महाराज की ज्ञान की प्रचार प्रसार बहुत ही तेजी से हो रहे हैं। आज हमें बहुत ही खुशी महसूस हो रहा है और हमें यह अनुभूति हो रही है कि सत्य है और वो सारे संसार की जो भविष्यकर्ताओं ने जो भविष्यवाणी की है, आज वो सत्य दिखाई दे रही है। ओह ग्रेट सायरन की, वह तत्वदर्शी संत की तत्व ज्ञान सारे संसार में तेजी रूप से फैल रहा है और हमारे सभी प्राणी, हमारे सभी भाई बहनों इन तत्व ज्ञान को समझ करके जोर शोर से प्रचार प्रसार में लगे हुए हैं। मेरे भाई एवं बहनों, मानना पड़ेगा और मानना भी चाहिए, क्योंकि इस पूरे ब्रह्मांड में पूर्ण परमात्मा कबीर परमेश्वर के अतिरिक्त कोई परमात्मा नहीं और बंदी छोड़ सतगुरु रामपाल जी महाराज के अतिरिक्त कोई संत नहीं। देखिए, देखिए किस तरीके से देश विदेश गांव गांव में हमारे भाई बहन और चाचे ताऊ लगे हुए हैं और ज्ञान की प्रचार प्रसार करके पुण्य की भागी बन रहे हैं। आपको भी मौका मिले तो कीजिए, क्योंकि ये वो ज्ञान है जिनसे हमारा जीवन धन्य और धन्य हो जाता है। दोस्तों, बंदी छोड़ सतगुरु रामपाल जी महाराज वह चमत्कारी संत है जिसकी बारे में जान लेने से ही बहुत कुछ लाभ होता है। हम तो यूं किसी धर्म में पैदा हुए हैं, धर्म के नाम पे, या मुस्लिम हो या हिंदू हो या क्रिश्चियन हो, तो क्या उसके जानते हैं, बचपन से जानते हैं, लेकिन हमें कोई लाभ नहीं हुआ, क्योंकि हम युवा थे, तंबाकू खाने लगे, शराब पीने लगे, कर्मानुसार कर्म करने लगे। हम हर एक मजहब में देख रहे हैं, चाहे हिंदू धर्म हो, चाहे मुस्लिम धर्म हो, चाहे क्रिश्चियन धर्म हो, लेकिन यह ऐसी धर्म है मेरे भाई एवं बहनों जो कि सारे बुराइयां का अपने आप त्याग हो जाता है। यह वो तत्व ज्ञान है जिसकी जान लेने मात्र से ही नशा अपने आप दूर भाग जाता है, सारे बुराई छूट जाता है, हमारे चेहरे पे मुस्कान आ जाता है, हमारे चेहरे चमकने लगता है वो तत्व ज्ञान से। और बंदी छोड़ सतगुरु रामपाल जी महाराज हमारे अंदर वो मंत्र देता है कि हर एक बीमारी अपने आप दूर हो जाता है। हमें खुशी है, हमें आज बहुत खुशी लग रहा है कि अपने भाई बहन को देखते हैं सोशल मीडिया की जगह गांव गांव में घूम करके प्रचार करते हुए ज्ञान गंगा जैसे पवित्र पुस्तक निःशुल्क प्रदान करते हुए, तो हमें दिल बाग बाग हो जाता है। मेरे भाई एवं बहनों, ये धरती अभी भी ऐसा है जो कि बहुत सारे देश ऐसा है कि अज्ञान से जीव हिंसा जैसे चीज करते हैं अधिकांश व्यक्ति, लेकिन उन महापुरुषों की भविष्यवाणी सत्य होता जा रहा है और बहुत ही जल्दी ऐसा दिन आएगा कि पूरे ब्रह्मांड सतयुग जैसा माहौल हो जाएगा। और बंदी छोड़ सतगुरु रामपाल जी की तत्व ज्ञान को जान करके अपना जीवन को सुखमय बनाएगा और जीव हिंसा जैसा हिंसात्मक चीज नहीं करेगा और ये धरती फिर से स्वर्ग हो जाएगा। मेरे भाई एवं बहनों, इस संसार को नशा मुक्त, दहेज मुक्त और हिंसा मुक्त बनाने वाला कोई तत्वदर्शी संत है और कोई पूर्ण परमात्मा है तो वो बंदी छोड़ पूर्ण परमात्मा सतगुरु रामपाल जी ही महाराज ही है, जिनकी तत्व ज्ञान की प्रकाश से आज सारा पृथ्वी उज्जवल हो रहा है। सारा समाज पे हिंसा की रोग दोष हट करके सतयुग जैसा माहौल बनने जा रहा है। इतने पराक्रमी संत पूर्ण परमात्मा दूसरा कोई नहीं। और यह प्रक्रिया लाखों वर्ष तक चलेगा, क्योंकि ये हमारे मालिक ने कह चुका है कि अब कोई संत नहीं होगा। यह लास्ट संत है जो यह कलयुग को सतयुग बनाएगा। और यह पूर्ण परमात्मा कोई आम इंसान नहीं, बल्कि पूर्ण परमात्मा कबीर परमेश्वर ही खुद अवतार लिए हैं। बंदी छोड़ सतगुरु रामपाल जी महाराज वो तत्वदर्शी संत है जो पूरे ब्रह्मांड को प्रलय होने से बचाएगा और फिर से कलयुग को सतयुग बनाएगा। तो मैं आप सभी से हाथ जोड़कर यही विनती करना चाहता हूँ कि एक बार बंदी छोड़ सतगुरु रामपाल जी महाराज की पुस्तक ज्ञान गंगा व जीने की राह अवश्य पढ़े। अगर पुस्तक आपके पास उपलब्ध नहीं हो रहा तो यूट्यूब चैनल में, यूट्यूब में santrampaljimaharaj करके लिखिएगा तो उनकी सत्संग आएगा। कृपया करके उनकी सत्संग सुन के अपने जीवन धन्य अवश्य बनाएं। यूट्यूब चैनल पे जैसे real story, S A news channel और सतलोक आश्रम और santrampaljimaharaj नाम करके बहुत सारे यूट्यूब चैनल है। आप उनको देख करके और उनकी मुखार बिंदु से अमृत ज्ञान सुन करके अपने जीवन को धन्य बनाएं। आज की वीडियो यहीं पे समाप्त करते हुए हम एक ही बात आप सबके कहते हैं कि मानव जीवन दुर्लभ है, मिले न बारंबार, तरबर से पत्ता टूट गया, बहुर न लगती डार। दोस्तों, जैसे वृक्ष की, किसी वृक्ष की पत्ते पीलेपन होके गिर जाता है एक बार, तो दूसरी बार वो नहीं लग सकता है। इसी तरीके से हमारा अगर मानव जीवन समाप्त हो जाएगा तो दोबारा हम पैदा नहीं हो सकते, फिर से कुत्ते गधे बिल्ली की योनि में भटकते रहेंगे। इसीलिए मेरे भाई एवं बहनों, हम आप सभी से हाथ जोड़कर विनती करते हैं कि बंदी छोड़ सतगुरु रामपाल जी महाराज से नाम दीक्षा लेकर के अपना जीवन को धन्य बनाएं। और यही हम कहेंगे कि जीव हिंसा जैसे चीज़ हमें नहीं करना चाहिए, क्योंकि जीव हमारी जाति है, मानव धर्म हमारा, हिंदू मुस्लिम सिख ईसाई धर्म नहीं कोई न्यारा। बंदी छोड़ सतगुरु रामपाल जी महाराज की जय। सत साहेब।